नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। ब्रिटेन के भारतीय मूल के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने एक दिन के लिए इमिग्रेशन ऑफिसर बनकर काम किया। उन्होंने गैर कानूनी तरीकों से ब्रिटेन में घुसने वाले प्रवासियों के खिलाफ ऑपरेशन चलाया। इस दौरान 20 देशों के 105 लोग गिरफ्तार किए गए। ऋषि सुनक ने इमिग्रेशन ऑफिसर बनने की जानकारी खुद सोशल मीडिया पर दी। प्रवासियों के खिलाफ चलाए गए ऑपरेशन में सुनक ने बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हुई थी। सुनक ने इमिग्रेशन अधिकारियों के साथ नॉर्थ लंदन के ब्रेंट इलाके में गैरकानूनी प्रवासियों के ठिकाने पर रेड डाली। अलग-अलग तरीकों से ब्रिटेन घुसने वाले गैरकानूनी प्रवासियों को रोकना सुनक सरकार का चुनावी एजेंडा है। इमिग्रेशन ऑफिसर के तौर पर काम करने के बाद सुनक ने सोशल मीडिया पर लिखा, एक दिन इमिग्रेशन के साथ काम कर मैंने छोटी नावों और दूसरे तरीकों से आने वाले गैर कानूनी प्रवासियों को रोकने का वादा पूरा किया है। उन्होंने कहा, ये देश ही तय करेगा कि यहाँ कौन आएगा, न कि कोई क्रिमिनल गैंग। सुनक ने प्रवासियों के खिलाफ गुरुवार को चलाए गए ऑपरेशन में हिस्सा लिया था। गुरुवार को ब्रिटेन के इमिग्रेशन विभाग ने कार साफ करने वाली जगहों, बाल काटने वाली दुकानों और रेस्तरां में एक सौ उनसाठ रेड डाली। इसमें गलत तरीके से ब्रिटेन में घुसकर काम करने वाले लोगों को पकड़ा गया। ब्रिटेन की होम मिनिस्टर सुएला ब्रेवरमैन ने इनके बारे में कहा, हमारे देश में जबरन घुसकर काम करने वालों से हमारी कम्युनिटीज को खतरा है। ये टैक्स नहीं देते हैं और इनकी वजह से ईमानदार कामगारों के साथ बेईमानी होती है। एक रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि साल 2022 में 233 से ज्यादा भारतीय प्रवासियों ने गैरकानूनी तरह से छोटी नावों के जरिए इंग्लिश चैनल को पार किया था। वहीं 2023 में एक महीने में ही यह आंकड़ा 250 को पार कर चुका है। इसके साथ ही भारतीय समूह अफगान और सीरियाई लोगों के बाद ऐसा करने वाला सबसे बड़ा ग्रुप बन गया है। हालांकि पिछले साल नवंबर में ब्रिटेन के होम ऑफिस ने गैरकानूनी तौर पर इंग्लिश चैनल क्रॉस करके ब्रिटेन में दाखिल होने से जुड़ी एक लिस्ट जारी की थी। इसके मुताबिक 2022 के शुरुआती छह महीनों में छोटी बोट से ब्रिटेन पहुंचे लोगों में सबसे ज्यादा अल्बानिया, अफगानिस्तान और ईरान के नागरिक शामिल थे। इस लिस्ट में भारतीयों का जिक्र नहीं किया गया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।